स्वागत है आपका हमारे एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे प्री बिल्ड पीसीज जो आप खरीद सकते हैं Amazon और फ्लिपकार्ट से, जो आमतौर पर एक असेंबल पीसी होता है, लेकिन क्या आपको ये खरीदना चाहिए या नहीं? तो पहले जानते हैं कि आपको ये क्यों खरीदना चाहिए, पर इसका मतलब ये भी नहीं कि हम सजेस्ट कर रहे हैं कि आप ऑनलाइन पीसी खरीदें Amazon या फ्लिपकार्ट से। तो एक अहम रीज़न ये है कि ये ब्रांडेड पीसी से काफ़ी सस्ते मिल सकते हैं और इनको खरीदने के लिए आपको काफ़ी कम इन्फॉर्मेशन चाहिए। जैसे आपको अपना बजट देखना है, आप क्या काम करने वाले पीसी में वो देखना है, और थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन उसके हार्डवेयर के बारे में, जैसे प्रोसेसर, रैम या उसके हार्ड डिस्क के बारे में कि कितनी स्टोरेज आपको चाहिए होगी, जहां आपको इसके लिए मार्केट घूमना नहीं पड़ेगा और बहुत सारे वैरायटी वाले ऑप्शन आपको मिल जाएंगे प्री बिल्ड, जिसको आप बस प्लग करके ऑन करके चला सकते हैं। बस शर्त यह है कि आपको पता होना चाहिए कि कौन से पोर्ट किस में लगेंगे। पर इस सब के अलावा हमें पीसी क्यों नहीं लेने चाहिए, जिसको हमने चार पार्ट में बांटा है। पहला, ये बहुत महंगे होते हैं। दूसरा, प्रोडक्ट की क्वालिटी की इशू। तीसरा, प्रोडक्ट नया है या पुराना जो उसमें लगा हुआ है। चौथा, क्या उसकी वारंटी भी है, और अगर है तो उसकी सर्विस कैसे मिलेगी आपको। तो पहले नज़र डालते हैं पहली समस्या में, जो है ये बहुत महंगा होता है। तो हम लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं? इसका कारण ये है कि इसमें लगने वाले सारे कंपोनेंट अगर आप ऑफलाइन मार्केट में सिंगल सिंगल ढूंढोगे तो भी आपको रेट में काफ़ी फ़र्क दिखेगा, जहाँ वो फ़र्क आपको डिलीवरी चार्जेस और इंस्टॉलेशन चार्जेस को जोड़कर भी उतना ही पड़ेगा। तो अब बढ़ते हैं सेकंड प्रॉब्लम की ओर, जो है प्रोडक्ट की क्वालिटी। तो इसका मतलब ये होने वाला है कि आप सेम रेट में या फिर उससे कम रेट में भी कोई अच्छी क्वालिटी के कंपोनेंट यूज़ कर सकते थे, पर इसमें यूज़ होने वाले कंपोनेंट के बारे में आप बिल्कुल नहीं जानते। कुछ सेलर उसको मेंशन भी करते हैं, लेकिन हर बार ज़रूरी नहीं है कि आपको कंपोनेंट उस क्वालिटी के मिले जो आप वैसे भी अचीव कर सकते हैं थोड़ा बहुत मार्केट ऑब्जर्व करके और सिंगल सिंगल इन कंपोनेंट को खरीद कर। तो अब बढ़ते तीसरी समस्या की ओर, जो है इसमें लगने वाला कंपोनेंट नया है या पुराना। तो एक सीपीयू के अंदर कई सारे कंपोनेंट पुराने यूज़ हो सकते हैं, जैसे मदरबोर्ड या प्रोसेसर या कुछ भी, जिसको आप पता नहीं कर सकते उसकी फंक्शनैलिटी को देखते हुए, और जिसमें इन फ्यूचर कोई भी समस्या आ सकती है। जिससे हम बढ़ते हैं इसके चौथे पॉइंट की ओर, जो है वारंटी और सर्विस की इशू। तो सबसे बड़ी दिक्कत जो इन कंप्यूटर में आती है वो आती है वारंटी और सर्विस की। तो इनमें लगने वाले कुछ कंपोनेंट की आपको वारंटी नहीं मिलती क्योंकि वो पुराने हो सकते हैं, जिस कारण से आपके वो कंपोनेंट ख़राब होने पर आपको दोबारा पे करना पड़ सकता है नए कंपोनेंट लगवाने के लिए, और सर्विस चार्ज भी आपको किसी इंजीनियर को देना पड़ेगा उसका। अब क्योंकि एक असेंबल्ड पीसी होते हैं तो इसके हर एक पार्ट की अलग अलग वारंटी होती है, जिसका मतलब आपको सिर्फ ख़राब पार्ट को लेकर सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, और अगर वो चीज़ सेकेंड हैंड हुई और उसकी वारंटी ना हुई तो आपको उसके लिए दोबारा पे करना पड़ेगा सेम कंपोनेंट लगवाने के लिए, क्योंकि उसकी वारंटी आपको नहीं मिलेगी, जिससे आपका ख़रीदा हुआ पीसी और महंगा हो जाएगा। तो ये थी कुछ अहम बातें जो आपको ध्यान रखने एक प्री बिल्ड पीसी खरीदने से पहले। और इसके अगले पार्ट में आपसे मिलते हैं डिस्कस करते हुए कि कितना फ़र्क आ जाता है Amazon और फ्लिपकार्ट से प्री बिल्ड पीसी खरीदने की तुलना में अलग अलग कंपोनेंट खरीद के खुद बिल्ड करने में, और कितने पैसे बच जाते हैं और क्या बेस्ट आपको मिलता है उसमें। तो मिलते हैं इसके लिए इसके नेक्स्ट पार्ट में। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूले। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye and have a nice day.